अब वह 08, Note 10 Pro, Camon 17 Pro से उपर वले स्टेज़ पर आने की ट्राइग का रहे हैं तो यह सारी चीज़ें थी जिसकी वज़ा से Infinix और Tecno flagship level के बालफून की तरफ जा रहे हैं आपकी एंट से काफी जादा questions आ रहे थे अब बताने वालों एक एक पॉइंट बताने वालों जो के मैंने experience किया है और मैंने अपनी research में देखा है कि actual में क्या वजह है कि यह वाले brand move का रहे हैं flagship लेटी तरफ अगर बात कर लिजाए ना तो आज से ज्यादा नहीं एक साल पहले की बात है यह वही brand है यह वाले chipset प्रोएड करते थे बैड बिल्ड क्वाल्टी होती थी बैड कैमरा होते थे लेकिन हमने देखा कि flagship level तो second stage है हमने देखा कि एक साल के अंदर अंदर ही इन companies ने बहुत ज्यादा इप्रूफ किया अगर Infinix की बात कर लिए तो Infinix Note 10 Pro आया 30,000 कर price track में बहुत अच्छी इसस्पेस्टाइशन लेकर 08 आया 08 आया Infinix की बात कर लिए Camon 17, Camon 17 Pro, Tecno, Poa यह वाले mobile phones आये और बहुत huge improvement के साथ है एक साल के अंदर अंदर यह brand flagship की तरफ क्यों move का रहे है यह चीज़ें आपको बताने से पहले आपको कुछ और चीज़ों का पता होना बहुत ज्यादा ज्यादा ज्रूरी है जिसकी मदद से आप इस वीडियो को और अच्छे तरीके से समझवाएंगे यह फस्ट आप आपाल तो आपको बता होगा पाकिसान में डूमिनेट नहीं है लो बजट मार्किट में इंडिया में अधर आजियन कंटरीज में और इवन के गलोबल मार्किट को भी अब टार्गत का रहे हैं जिसकी वज़ा से यह बहुत सारे इंटरनेशनल टेक रिविविवर्स को जोके हाई टेक रिविवर्स हैं में मक.bh.d, BarnBox Therapy और पहले टेक रिविवीर्स हैं उनको पने युनेट बहुत हैं ताकि इनको गलोबल मार्किट में पाता लगे हैं में अगर बात कर लिए पाकिस्तान में 10 से 25 के प्राइब्य मुखत बड़ा मार्किट हो है और आनका असे म साथ यह बातर करें यह वाले में प्राइब के लाइब सेसे क्टन इस थाकर के लाइव चया हैर कि कि आपने देखा हो गए इंफिनिक्स लैपटाप की कुछ पिक्चर लीक आउट हुई है तो डेफिनिटली वह वाला लैपटाप भी बहुत जदी लांच होने वाल है अब जहां पर जो फिर्स्ट इस दरना कि यह कंपनी इस फ्लैक्शिप लेवल की तरफ क्यों मूव करने ल लेकिन अब भी उसकी वह वाली ब्रैंट इमेज नहीं है दोनों ब्रैंट की लाइक आप किसी बंदे को कहना के यहां एक्सपेरिमेंट करके देख लेए अब दस लोगों को कि कि आपको पुचास जार पे दिया जाएगा आप कौन से मबलफून करेंगे टेक्नो करेंगे इ यह वह ब्रैंट करेंगे देफिनिटली वह टेक्नो नहीं करेंगा उसकी वजह कि इनकी ब्रैंट इमेज उस लेवल की नहीं है लगिए वह सेम सेनर्ग्यों है जो कुछ साल पहले ओपो और वीवो के मबलफून को चैना का माल कहा जएता था और कोई इन पर ट्रस्ट हीदा ओंपो भी और बाकी ब्रैंड काफि पहले ले आए अब टायम है टेक्नो और एन्पीकव में बात कर लिए हों एकसी एम और यहां वांगे बात करना नाम की नाम की बाता लागा रहा। वो concept होना वो market में नहीं आएगा 160 watt की charging थी 50 watt की wireless charging थी 63X peroscopic जहां पर zoom था GN1 का sensor था 50 megapixel का curved display थी यह वो सारी चीज़ें थी जो कि brand आपको दिखा रहा है कि भाई हम इन future यह वाली चीज़ें लेकर आने वाले हैं यह यह वाली चीज़ें थी अभी बात कर लिए कि यह एक अलग चीज़ है कि brand आपना अपना वर्ट फूल लांच करता है कर नहीं करता लगी यह वो same scene था जो कि Xiaomi की तरफ से Mimix Alpha आया कुछ ताइम पहले यह वो same scene है जो कि इन्फिनिक्स का concept phone आया और मैं आपको एक fun fact भी बता दूँ कि अगर techno phantom x आता है इन्फिनिक्स तरफ से 0x आता है 50,000 प्लस के price tag में इवन के 50,000 के price tag में आता है तो यह दोनों brands बहुत ही limited quantity produce करेंगे लाइक कुछ 100 पीस या कुछ 1000 पीस करेंगे क्यों उनको यह चीज़ बहुत अच्छे से बता कि वो एक अगर huge quantity में इसको launch करेंगे तो उनका smartphone इतना जाद sale out नहीं होगा क्योंकि अभी लोगों के mind में इवन कि आपको वो जो specification दे वो 17,000 यह एक लाख वाले smartphone वाली हो लेकिन brand value की वैसे उनका smartphone इतना sale out नहीं होगा यह वो time है जो के इसकी वजह से बीबी के ग्रूप की तरह यह ट्रांसेशन ग्रूप की आपको इन फ्यूचर आपको फ्लैक्शिम वालफूंत भी देने वाला है पचासदार प्लस category भी होने वाली है इससे भी उपर यह वालफूंत जाने वाले हैं तो यह सारी चीज़ें थी जिसकी वाया से इन्फिनिक्स और टेक्नो फ्लैक्शिम लेवल की वालफूंत की तरफ जा रहे हैं अब यहां पर तोड़ी सी चीज़ें ही इंप्रूफ कर लें तो काफी ज्यादा बैटर रहेगा इनके लिए जो Zuk मैंने चीज़ किया, 20-25 की काटगरी में भी 30-30 की काटगरी में भी और बाकी काटगरी काटगरी में भी इनको कुछ चीजों की इंप्डोफ करना पढ़े लाएग अपने कैमरा की क्वालटी की इंप्रूफ करना पढ़ेगा हाँ हमने ये भी देखा कि कुछ रिसेंट टाइम में केमन 16 की बात कर लिए जीरो एक्स की बात कर लिए उनमें सेंसर भी एच्छी है और क्वालिटी भी एच्छी दी लेकिन तोड़ा सा इमिज प्रोसेसिंग पर काम करना पड़ेगा सेंसर एच्छे लगाने पड़ेंगे उ और ये क्या बात नहीं है बैए ओस हर ब्रैंट का यह सब्सक्राइब करेंगे और आपको इन फ्यूशिफ लेवल के देखरो गिलेंगे पहुं सारे लोग के मायंड में यह बहुत नहीं कि होने उन वाला आइसा अकार्डिंक तुमी कुछ साल में पहलों की बात काईंगें पूरी मार्किट में बाकसान की बात कर लिए था है यह बात कर लिए तो यह बाइब कर रहे हैं यह मुव का रहे हैं कि इस केटेगरी को भी टेच किया बाकिया और आप क्या उपीनियन देंगे इन ब्रैंट को आपके क्या सिजेशन होंगी क्या सिजेशन हो तो डेफिनियन ब्रैंट को दिया करें ताके वो उन चीजों को देखे और इनको इंप्रूव करने की ट्राइब करें बाकि आपको वीडियो कैसी लगी है यह बहुत मज़ा है कि वीडियो ती यह कार्डिंग टूमी जो कि मैंने जितनी भी वीडियो बनाई ह पाकिस्तरा की मज़ीड वीडियो आपको चाहिए है नहीं चाहिए इन फ्यूचर कमेंट करके मुझे लाज़ी मताइए का मैं हम थापो किसे नेक्स वीडियो में थब तक के लिए लाव